एक लॉयर के वाइफ का एक टीनेजर के साथ अफेर हो जाता है। लॉयर कोई बात पता चली पर उसका भी अफेर चल रहा था। मूवी में ट्विस्ट आने के बाद आगे किया होगा कि हम एक्स्प्लेशन में जानेंगे। अगर आपको वीडियो अचल लगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा। बिना किसी देखे के एक्स्प्लेशन स्टार्ट करते है। मूवी स्टार्ट होती है और हमारा में गारेक्टर यंग हमें दिखाया जाता है। और वहाँ से चला गया। आज उसकी मदर इनला उसके बेटे का ख्याल रख रही थी। जब उन्होंने मदर इनला को घर पर छोड़ा तो उसका बेटा उसे पूछता है क्या ग्राइन मा को पता है कि मैं अडप्टर हूँ। ग्राइन मा को आफकोस पता था। यून गहती है तुम्हें कोई भी इम्बेरस होने की जरुवत नहीं है। तुम मेरे बेटे हो और इस बात से प्राउड रहो। इसके बाद रात में यंग यून के जगा पर किसी और लड़की के पास आया। वो फिर घर पर आता है शौर वेगर लेता है। घर पर हम देखते है कि उसके बेटे के साथ उसकी बाड़निंग बहुत अच्छी है। आज राते तीनों साथ ही सो गए। यंग यून से कहता है कल मेरे फादर मेंडल हॉस्पिटल से निकलने वाले है प्लीज उने पिक अप कर लेना। यून ने कल अपने फादर इनलो को पिक अप किया। फादर इनलो कहता है घर जाने से पहले क्यों न हम बेर ले। फादर इनलो को बहुत सारे हेल प्रॉलम थे पर फिर भी यून उन गर पर यून का बेटा उसे कहता है कि मैं अडॉप्टेड हूँ इस वज़े से सारे बच्चे मुझे चिडाते हैं यून ने उसे कहा है कि डिलेवरी के वक्त मदर को तकलीफ होती है उसी तरीके से जब उसका बेटा उसके लाइफ में आया था तो उसे बहुत खुश हुई थ उसका हार्ट अपने बेटे के लिए एक करता है उसे बहुत प्यार करती है वो कभी भी उसे अलग नहीं समझती है आज राद यून और यंग इंटिमेट हो गए यून ने आजकल नोटिस किया है कि वो सैटिसवाइड नहीं हो पाती वो फिर हॉल में जाकर योगा कर रही थ जो टीनेजर उसका पीछा करा था वहीं उसका नेवर भी है उसे राद में भी दूरबीन से देख रहा था अगले दिन यून ने नोटिस किया कि वो लटका और उसके फादर ये दोनों हमेशा जगरते रहते आज भी उन दोनों में बहुत बड़ी फाइट हुई थी उस मैं कीम आज यंग फिर से कीम के पास आया हुआ था किम उसे कहती है मुझे लगता है कि मैं प्रेग्नेंट हूँ यंग कहता है तुम कंफर्म करने के लिए टेस्ट वेगरा करवा लो जब वो यहा था तो कीम के दरवाजे पर कोई नौक करता है किम ने उस आदमें से कहा था कि हम दोनों एक दूसरे को जानते हैं तुम मेरे सामने ही रहते हो शीन ने फिर उसे लंज के लिए इन्वाइट किया और दोने एक जगा पर आते हैं इन्होंने बहुत सारी बात है कि आज यंग को बता चला किम एक्चौर में प्रेग्नेंट है तो इस वज़े से और टेंशन करवा लेता है इसके बाद यंग यून अपनी मदर और फादर को लेकर डॉक्टर के पास आया डॉक्टर उसके फादर को समझाते हैं कि अगर आपने लाइफस्टाइल चेंज नहीं की तो आपके पास जीने के लिए बहुत ही कम समय है फादर इस बात को थोड़ा सा भी सिर इंग अपने अफिस में है रात में यून अपने फ्रेंड के साथ बात करें थी वो बता रही थी कि मुझे लगा था कि शादी के बाद मैं बहुत ही सैटिसवाइट रहूंगे उसे लगता है कि जब वो अनमैरिट थी तो इसके लाइफ में बहुत सारी एक्साइटमेंट थ पर आप उसने डिसाइड किया क्यों शिन के साथ जाएगी ट्रेकिंग करते होग शिन यून से गयता है थोड़े मंस में मैं हमेशा के लिए अमेरिका चले जाने वालों तब तक अगर तुम चाहो तो मेरे साथ अफेर कर सकती हो यून इस पर सिर्फ हस देती है उपर मांटन प और वापस आ रहा था पर किम उसके साथ गाड़ी में ही इंटिमेट होने लगती है इसे के पैरलल में हम देखते हैं एक डिलिवरी मैन अपने फ्रेंज के साथ बहुत ज्यादा ट्रंक हो गया अब रात हो चुकी थी और दोनों एक दुसरे के आमने सामने आये यंग ने उस के पास आकर उसे सहारा देती है सारी चीजों को उसने आज बहुत ये अच्छे से हैंडल किया था कुछी दिनों में यंग के फादर की डेथ हो गए वो अपने फादर का सब सामान विक्रा देख रहा था अपनी फैमिली के साथ टाइम स्पेंट कर रहा था उसकी मदर ने का ये लाइफ में फर्स बार मैं सही तरीके से फ्री हूँ फादर तो अल्डेडी मेंडर होस्पिटल में थे तो मदर ने उनके लिए वेट नहीं किया था उसका अल्रेडी किसी और के साथ अफेर चल रहा है वो उसके साथ खोश है और उसे के साथ रहना चाती है जब यंग औ और शीन ये दोनों फेस से मूवी देखने के लिए आए हुए थे यही बरी इंटिमेट हो जाते है प्रिवेसली यंग ने जिस डिलूरी मैन को हीट कया था वो उसके पास रिक्वेस्ट करने के लिए कहता है प्लीज कोई भी चार्जेस प्रेस मत करना उसकी पूरी फैमिली थे यून को कंफरंट कर रहे थे तब ही शीन ने जाकर अपना हाथ कास से टकरा दिया उससे खूनाने लग गया था तो फादर उससे हस्पीटल ले कर जाते है घर पर यून जब अपने बेटे के साथ थे तो उसका बेटा कहता है अगर तुम मुझे नहीं बताती कि मैं अड इसी कुछी उसे गुड़ बाए का शीन के फादर को इनके बारे में पता चलने के बात भी शीन जाकर यून से मिल आता है इन दोनोंने अपना अफेर कंटिन्यू किया था इन सब बातों से परिशान होकर शीन के फादर डारेक्ली यंग के पास आए उसे सब कुछ बात बता देते है एक्चुल में उन्होंने शीन की पीछे एक प्राइविट डिरेक्ट्व लगाया था इस वज़े सुने पता चला था सारा एविडन्स उन्होंने दिखाया इस बात से यंग डिस्टब हो गया और शीन के फादर को यहां से निकल जाने के लिए के लिए वो रात में पर बिठा कर एक सुमसान बिल्डिंग पर लेकर आता है यह डिलिवरी मैन बहुत ही डिस्टब है यंग ने उस पर चार्जे स्प्रेस किया थे इस वज़े जो उसकी जॉब चली गई डिलिवरी मैन को पता था कि यंग और केम गाड़े में एक साथ क्या कर रहे थे यह उसक वो अंडर करता है यह उसकी लाइफ यहां कैसे पोची और उसने भी सुसाइड कर ली अपने बेटे की डेड़ बोड़ी को रिकगनाईज करने के लिए यून और यंग को बुलाया किया यह देख करें दोनों बहुत रोते है थोड़ा टाइम बीट कया यह दोनों घर पर आ कहता है तुम एक टीनेजर के साथ कैसे अफेर कर सकते हो यून भी उस पर गुस्ता होगी कहती है तुमने भी तो अफेर किया था यह दोनों एक दुसरे को माफ नहीं कर सकते हैं इनमें बहुत बड़ी फाइट हुई फाइट करते करते यंग की वजए से यून के हाथ पर च कर लेता है यून को भी किसी की जरुवत थी वो शिन को बुलाती है और यह दोनों इंटिमेट हो जाते हैं घर आने के बाद हम उसे आइसक्रीम खाता देख सकते हैं और डारेक्ली नेक सिनमे में दिखाया है कि हो हस्पिटल में थी वह प्रेगनेंट है वह कभी भी मदर बन स्वात है कहता है प्लीज फिर से मेरे पास आजाओ यून उसे मना करती है कहती है यह चाइल्ड तुम्हारा नहीं है यंग ने कहा कि जब हमने अडॉप्शन किया था तो मैं उसे अपना ही बेटा मानता था मुझे तब भी कुछ भी फरक नहीं पड़ा था और अब भी नही करता जाओ यून इस बार भी उसे मना कर देती है पहले अफ़ेर तो यंग नहीं किया था उसकी निर्ज को कंप्रीट नहीं करता था तो इसी वजह से यून ने उस पर छीट किया यही चीज वो फिर से रिपीट नहीं करना चाहती वो अपने लाइफ से खुश थी अपने ब झाल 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 झाल